160 से 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार वाले अम्फान तूफान ने पश्चिम बंगाल और ओडिशा में बड़ी तबाही मचाई है। पश्चिम बंगाल में तो तूफान से 10 से 12 लोगों के मारे जाने की खबर है। कोलकाता के कई इलाकों में पानी भर गया। तूफान का असर कोलकाता एयरपोर्ट पर दिखाई दे रहा है। यहां चारों तरफ पानी भरा हुआ है। छह घंटे के तूफान अम्फान की तेज हवाओं ने कोलकाता एयरपोर्ट को क्षतिग्रस्त कर दिया। हर तरफ पानी ही पानी, रनवे और हैंगर भी पानी में डूबे हैं। एयरपोर्ट के एक हिस्से में तो कई इंफ्रास्ट्रक्चर पानी में डूबे हुए हैं। अम्फान के कारण एयरपोर्ट पर सभी परिचालन आज सुबह पांच बजे तक बंद कर दिए गए थे, जो अभी भी बंद है। पश्चिम बंगाल में तूफान से तबाही कितनी हुई इसका हिसाब किताब अभी बाकी है, लेकिन मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ये कह रही हैं कि कम से कम 10-12 लोगों की मौत हुई है और इनमें से अधिकतर मौतें पेड़ गिरने के कारण हुई। वहीं ओडिशा में तीन लोगों के मारे जाने की खबर है। दोनों प्रदेशों में राहत और बचाव कार्य भी लगातार जारी है।